अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to food flavors fantasy. आज मैं आपके साथ fish की एक बहुत ही ज़बरदस्त सी रेसिपी शेयर करूंगी। ये बहुत ही टेस्टी बनती है, इतनी लाजवाब डिफरेंट रेस्टोरेंट जैसा टेस्ट आज हम घर पर बनाएंगे। तो रेसिपी शुरू करने से पहले चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर मिलेंगी आपको ऐसी ही सुपर इजी और इंटरेस्टिंग रेसिपीज़। सबसे पहले हम एक बाउल में fish के लिए मैरिनेशन तैयार कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम ऐड कर रहे हैं वन टेबलस्पून चिली फ्लेक्स यानी कुटी हुई लाल मिर्चें। नमक आप अपने टेस्ट के मुताबिक शामिल करें। लाल मिर्चों का पाउडर वन टीस्पून या फिर अपने टेस्ट के हिसाब से ऐड करें। हल्दी पाउडर क्वार्टर टी स्पून, क्रश किया हुआ ज़ीरा वन टेबलस्पून, धनिया पाउडर वन टेबलस्पून, गरम मसाला पाउडर वन टीस्पून, अजवाइन हाफ टी स्पून। इन तमाम चीज़ों को मिक्स करें और ये fish मसाला रेडी है। आप इसे किसी भी एयर टाइट कंटेनर में स्टोर कर सकते हैं। डेढ़ किलो fish के लिए ये इनफ है। जब भी आपको चाहिए हो आप इसे निकाल कर इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पर मेरे पास रहू fish है, जिसको मैंने बहुत अच्छे तरीके से साफ़ करने के बाद वाश करके छलनी में रख दिया था ताकि इसका पानी खुश्क हो जाए। और ये देखें, fish का पानी काफ़ी ड्राई हो चुका है। अब हम एक बाउल में लेंगे वन टेबलस्पून लहसुन का पेस्ट और इसमें शामिल करेंगे एक लीमू का रस। इन दोनों को अच्छे से मिक्स कर लें और फिर इसे fish पर अप्लाई कर देंगे। मसाला लगाने से पहले fish बिल्कुल खुश्क होनी चाहिए, आपको इस बात का ध्यान रखना है। आप एक बार इस तरीके से fish की रेसिपी ट्राई करेंगे तो यकीनन आप इसके दीवाने हो जाएंगे, क्योंकि ये बहुत ही टेस्टी बनती है। अब हम इस पर ये मसाला जो हमने अभी तैयार किया था वो लगाएंगे। पहले मैंने fish पर लहसुन और लीमू का रस मिक्स करके अच्छी तरह से लगाया। अब इस पर ये तमाम मसाले अच्छी तरह से लगा देंगे। तो अब बहुत अच्छे तरीके से इसे रब करते हुए हमने इसका मसाज करना है। तो यही एक ट्रिक होती है। अक्सर लोगों को लगता है कि पता नहीं रेस्टोरेंट वाले fish में ऐसा कौन सा सीक्रेट मसाला डालते हैं, कौन सी ऐसी चीज़ शामिल करते हैं कि इतनी जायकेदार fish बनती है। तो कोई ऐसा सीक्रेट मसाला नहीं होता। जितने कम मसाले लगाएंगे उतनी ही ज़्यादा जायकेदार fish तैयार होगी। और सेकेंडली fish की किस्म पर भी डिपेंड करता है कि आप किस किस्म की fish इस्तेमाल कर रहे हैं। जायकेदार टेस्टी fish बनाने के लिए एक और टिप ये है कि आप इसे कम से कम 24 घंटे के लिए कवर करके फ्रिज में रेस्ट दें। 24 से 48 घंटे के बाद बनाएंगे तो ही ये वही टेस्ट देगी जो रेस्टोरेंट में आता है, क्योंकि इस तरह तमाम मसालों के फ्लेवर्स fish में अच्छी तरह से रच बस जाते हैं। अब हम fish को मीडियम फ्लेम पर फ्राई करेंगे। ऊपर वाली साइड पहले नीचे रखेंगे और टेम्परेचर को मेंटेन रखने से fish ऑयली बिल्कुल भी नहीं बनेगी। Fish को दबा दबा कर फ्राई नहीं करना। आप चाहें तो इससे छोटे पीसीस में भी fish को मसाला लगा कर फ्राई कर सकते हैं। सिर्फ आपने ध्यान रखना है कि fish को हल्की हीट पर फ्राई नहीं करना। Flame medium to medium low पर ही रखेंगे। फ्राई करने के बाद fish को किसी स्ट्रेनर पर निकाल लें ताकि एक्स्ट्रा ऑयल जो है वो निकल जाए और हमारी fish क्रिस्पी रहे। अब यहाँ गरम गरम fish पर चाट मसाला डालेंगे। चाट मसाला आपने ज़रूर डालना है, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है।
ये देखें, अंदर तक हमारी फ़िश बेहतरीन किस्म की पक चुकी है। फ़िश को बेहतरीन और जायकेदार बनाने के लिए एक तो मसाला ज़रूरी है और दूसरा इसका मैरिनेशन टाइम बहुत ज़रूरी है। अगर आप इसे एक दो घंटा मसाला लगा कर रखते हैं और फ्राई कर लेते हैं तो यकीन जानिए मज़ा बिल्कुल नहीं आएगा। आप कम अज़ कम एक दिन ज़रूर इसे रखें, फिर फ्राई करें। इंशाल्लाह आज की ये रेसिपी आपको बहुत पसंद आने वाली है। आप इसे ट्राई ज़रूर करिएगा। ये देखिए फ़िश की एक एक लेयर जो है वो लहदा लहदा है। मैंने इसे बिल्कुल भी दबा दबा कर फ्राई नहीं किया। देखने में भी बिल्कुल ऐसे ही लग रही है ना जैसे रेस्टोरेंट में हमें गर्मा गर्म ताज़ी ताज़ी fish fry करके देते हैं। रेसिपी बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त है। मुझे पूरी उम्मीद है कि इंशाल्लाह आपको मेरी आज की रेसिपी बहुत पसंद आई होगी। वीडियो किसी पॉइंट पर भी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर कर दें और एक प्यारा सा कमेंट कर दें। इसके साथ अपना बहुत सा ख्याल रखें और अपनी दुआओं में हमें भी याद रखें। खुश रहें और खुशियाँ बांटें। अल्लाह हाफिज़।